फ्रेंड्स, गाड़ियों के मेंटेनेंस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है गाड़ियों की वॉशिंग, गाड़ियों को धोना। अब देखो, सही तरीके से सही समय पर और सबसे ज़रूरी कि सही प्रोडक्ट के साथ गाड़ियों को धोना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि ड्यूरिंग वॉशिंग जब हम लोग गाड़ियों को धो रहे होते हैं तो गलत तरीके से और गलत प्रोडक्ट की वजह से हमारी गाड़ियों के बहुत सारे जो पेंटेड सरफेस है वहाँ पर स्क्रैचेस वगैरह लग जाता है। कई बार गलत तरीके से और गलत प्रोडक्ट से धोने से ये भी हो जाता है कि कुछ दिनों बाद देखने को मिलता है कि हमारी गाड़ियों के बहुत सारे पेंटेड सरफेस और खास के जो ग्लॉसी फिनिश वाले bike होते हैं, स्कूटर्स होते हैं, car ही क्यों ना होते हैं, वहां पे आपको देखने को मिलते हैं कि इनके पेंट जो है वो आपको बहुत ज़्यादा ही डल देखने को मिलते हैं। तो आगे इस वीडियो में मैं आपको foam wash के बारे में बताने वाला हूं। foam wash करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, किन गाड़ियों में करना चाहिए, किन गाड़ियों में नहीं करना चाहिए, कब करना चाहिए, कितने दिनों के बाद करने से नुकसान नहीं होता, कब नुकसान हो जाता है, ये सब मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूँ। और वैसे भी गाड़ियों की जो वॉशिंग है इसके रिलेटेड मैंने कई सारे वीडियोस अपलोड किया है, मैंने आपको डिटेल में, बहुत डिटेल में समझाया है कि क्यों हमें जो Hair Shampoo होता है, जो बालों का शैम्पू होता है, जो डिटर्जेंट पाउडर वगैरह होता है, जो सोप होता है, जो डिश वॉशिंग लिक्विड वगैरह होता है, इनसे हमें गाड़ियों को नहीं धोना चाहिए, इनसे क्या नुकसान होता है, कैसे नुकसान होता है, अगर धोना भी है तो कितने दिनों के बाद धोना चाहिए। मैंने आपको जो ऑटोमोबाइल शैम्पू होता है, जो गाड़ियों के लिए शैम्पू होता है, इसके बारे में डिटेल में बताया कि भाई इनसे क्या फायदा होता है। यहाँ तक कि मैंने आपको जो डीजल वॉश होता है, बहुत से लोग डीजल से भी गाड़ियों को धोते हैं, तो डीजल वॉश कब करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, किन पोर्शन में हमारी गाड़ियों को डीजल वॉश करने से फायदा होता है, किन में नुकसान होता है, वाटर वॉश की जो फ्रीक्वेंसी है, जो डेज इंटरवल है वो कितना होना चाहिए, जो हमारा सोप हो गया, जो लिक्विड वॉश और शैम्पू वॉश है उसका फ्रीक्वेंसी डेज इंटरवल कितना होना चाहिए, ये सब मैंने आपको डिटेल में बताया है। इन सारे वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे जाकर आप इन्हें देख सकते हो। अब इन सारे वीडियोस में आप लोगों के कमेंट कमेंट ये आया कि भाई हमें foam wash के बारे ही बता दो, क्योंकि आज के टाइम पे बहुत सारे जो सर्विस सेंटर होते हैं जहाँ पे वॉशिंग वगैरह होता है वहां पे फोम का ही यूज किया जाता है, तो क्या ये सेफ है कि नहीं है, आपने ये पूछा। चलो मैं आपको ये डिटेल में समझा देता हूं। अब देखो, foam wash में जो सारा खेल है वो फोमिंग लिक्विड का ही है। जिस लिक्विड से फोम क्रिएट किया जा रहा है सबसे पहले तो उसकी क्वालिटी मैटर करती है। लेकिन देखो होता क्या कि foam wash के दौरान जब हम bike को, scooter को या car को धोते हैं तो जब फोम को स्प्रे किया जाता है तो यहाँ पे एक फ़ायदा ये देखने को मिलता है कि फोम अच्छी तरह से हमारी गाड़ियों का जितना भी आउटर बॉडी है, ठीक है, आप चाहे व्हील वगैरह पोर्शन ले लो, चाहे आप इंजन के आसपास का पोर्शन ले लो, वहाँ पे अच्छी तरह से जो फोम है वो स्प्रेड हो जाता है, वो वहाँ पे पहुंच जाता है। वहीं दूसरी तरफ ये हो जाता है कि जब हम लोग कपड़े को लेके जो झाग है उससे अपनी गाड़ियों को धोते हैं तो वहां पे बहुत सारे ऐसे पोर्शन होते हैं हमारी गाड़ियों के जहां पे जो झाग है वो पहुंच नहीं पाता। लेकिन foam wash में ये वाला प्रॉब्लम नहीं आता, फोम अच्छी तरह से ऑल ओवर जो पोर्शन है, जो पार्ट्स है वहां पे स्प्रेड हो जाता है। एक और फायदा देखने को ये मिलता है कि जब हमारी गाड़ियों के बहुत सारे ऐसे पोर्शन होते हैं जहां पे बहुत ज़्यादा जो धूल मिट्टी गंदगी है वो जमा होता है। कई बार ये धूल मिट्टी वगैरह क्या होता है कि बहुत सारे सरफेस होते हैं जहां पे एकदम जमा होने के कड़ा हो जाता है, वहां पे सूख सा जाता है, वो ड्राई हो जाता है। ऐसे में जब हम लोग कपड़े को लेके और वहां पे जो शैम्पू वगैरह जो सोप वगैरह उसे लेके वहां पे स्क्रब वगैरह करते हैं, वहां पे रगड़ते हैं, तो इनके वजह से क्या होता है कि स्क्रैच लगने का चांसेस खासकर जो ग्लॉसी पेंट वाले सरफेस होते हैं वहां पे ज़्यादा होता है। मैट फिनिश में ये चांसेस होता है, लेकिन जब एक बार अच्छी तरह से फोम को जो गाड़ियों के सरफेस है वहां पे स्प्रेड कर दिया जाता है तो ये जो हमारे फोम है वो क्या करते हैं कि जो बहुत हार्ड जो हमारे मिट्टी वगैरह है उसे सॉफ्ट कर देते हैं, ठीक है, वो उसे गीला टाइप कर देते हैं। और उसके बाद जब कपड़े का यूज किया जाता है तो चांसेस जो है वो स्क्रैच वगैरह लगने का वो बहुत ही कम हो जाता है। एक तो foam wash में ये भी फायदा देखने को मिलता है, साथ ही व्हील वगैरह को भी आप देखोगे कि foam wash में ज़्यादा अच्छी तरह से क्लीन होता है। बहुत सारे ऐसे पोर्शन होते हैं जहां पे सिर्फ और सिर्फ ये फोम ही जो क्लीनिंग प्रोसेस है उसे कंप्लीट कर देता है। और एनी how आपको ही पता कि भाई फोम से गाड़ियों को धोना ज़्यादा ईजी भी हो जाता है। वैसे वॉशिंग के लिए मैं जिन लिक्विड वगैरह का जिनका भी यूज़ करता हूँ उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दूंगा, तो वहां पर जाकर उन्हें परचेस कर सकते हो। तो नो डाउट जो foam wash है वो फायदेमंद तो है, लेकिन सही टाइम इंटरवल में आपको फायदा देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि बहुत फ्रीक्वेंटली आप वॉशिंग कर रहे हो, foam wash ही क्यों ना कर रहे हो, हर पाँच दिन में, सात दिन में, बहुत से मैंने देखा कि तीन चार दिन में ही या दस दिन में वॉश कर देते हैं। तो इससे अगर foam wash करोगे तो भी हमारी गाड़ियों के पेंटेड सरफेस को बहुत लॉन्ग टाइम में आप देखोगे कि नुकसान हो जाता है। तो क्या करें भाई, जो मैं फॉलो करता हूं आप भी, मैं आपको वही सजेस्ट करूंगा, रिकमेंड करूंगा, आप वही फॉलो करो। मैं क्या करता हूं कि सात से लेकर दस दिन में वीकली एक बार क्या करता हूं कि सिर्फ और सिर्फ अपनी गाड़ियों में वाटर वॉश करवाता हूं, खुद से धोता हूं या वॉशिंग सेंटर में करवाता हूं, सिर्फ पानी से अपनी गाड़ियों को धुलवाता हूं ताकि कोई गंदगी वगैरह लंबे समय तक वहां पे जमा नहीं रहे, सिर्फ वाटर वॉश कराता हूं। और फिर मैं क्या करता हूं कि तीस से लेकर पैंतालीस दिनों में एक बार, एक से डेढ़ महीने में एक बार, डिपेंड करता है कि मेरी गाड़ी कितनी गंदी है उसके अकॉर्डिंग मैं चाहे तो foam wash करवा लेता हूं, चाहे फिर जो शैम्पू होता है गाड़ियों वाला उससे यूज कर लेता हूं। तो आप भी ऐसा ही क्या करो, मैं भी आपको यही रिकमेंड करूंगा कि सात से दस दिनों में एक बार सिर्फ वाटर वॉश कर दो और तीस से पैंतालीस दिन में एक बार, डिपेंड करता है गाड़ी कितना गंदा उसके अकॉर्डिंग आप कहो तो foam wash करा लो या खुद से धो लो, जैसा मर्जी आप धो लो, लेकिन सही चीज़ का यूज़ करो। इससे आप देखोगे लंबे समय तक आपकी गाड़ी के जो पेंट्स वगैरह वो पेंटेड सरफेस बेहतर रहेंगे और गाड़ी के किसी पार्ट को वॉशिंग के बाद से कोई भी नुकसान नहीं होगा। उम्मीद है आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.